हेलो माई डियर इस्टूरेंट वेलकम टू माज मैथ क्लास क्लास 4 एक्सरसाइज 8.1 इस्टूरेंट इस चैप्टर में हम इस यूनिट में हम पैटर्ण वाले कोश्चनों को करेंगे सबस Àसर मेन था की पैटर्ण मोंता है ठीक है कि इस टूर्य पैटर्ण का मतलब मतलब होता है तरीका किसी खारियों को करने का धंग या मैं तड़र किस subscribe किस तरीके से करнее न उसे पेटर्ण कहते हैं ठीक आजी महान लीजे पैटर्ण आप अपने भी बना सकते हैं आप लीजे आपने बनाना चाहरा नहीं तो इसए पैटर्ण कहते हैं हर question का pattern अलग अलग हो सकता है ठीक है जी pattern कोई भी इंसान अपने तरीके से बना सकता है तो student हमें किसी भी question को study करकर उसे अच्छी परकार समझने के बाद में हमें उसका pattern find करना होता है कि इस question में कौन सा तरीका use किया गया multiply की गई प्लस किया गया minus किया पहले प्लस किया गया उसके बाद multiply की गई तो इस परकार orchestra तो pattern अलग अलग हो सकते हैं अगर आपको लगता है कि हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा है या पढ़ाने के तरीके में कोई गलती है कोई कमी है या हमें और ऐसे करके कुछ और बैतर कर सकते हैं तो student आप अपने सुजाओ comment में लिख सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो लगती है तो student आप इसे share करें लाइक करें और comment तो अपनी रहे जरूर दे comment में कि आपको यह चैनल कैसा लगता है ठीक है जी मैं कोशिश करता हूँ कि आपके लिए अच्छी अच्छी से method यूज़ करूं ताकि आपको अच्छी परकार समझ में सब्सक्राइब करें और अपनी राइब इस चैनल के विसमें जरूर लिखें तो देखें स्टूरेंट कि अगर दा मल्टिपल ओप हो है तो स्टूरेंट हमें फोर के मल्टिपल लिखने है जो यह वन से लेके 52 तक के जो कांटिंग नंबर लिखे गया है यहां पर तो स्टूरेंट इनमें से आपको फोर के मल्टिपल चूज़ करने होते हैं इस फोर सबसे पहला कोश्ण यहीं आता है कि मल्टिपल होता क्या है अगर आप यहीं समझते कि मल्टिपल क्या होता तो आप सूज कैसे करोगे कि भाईन यह वह फोर का मल्टिपल है ऑल रहा है कि आख वह कोई भी म्वार बहुत pistol है तो जब हम किसी नंबर की multiply natural number के साथ करते हैं और जो आंसर हमें प्राव्थ होता है उसे ही हम multiple कहते हैं वेन वी multiply a number by counting number है वन टू त्री फोर इस पर का तो देखे इस्टेंट आप यहां पर देख सकते हैं जैसे फोर ही है फोर गई multiple लेते हैं फोर एक number है इसकी ही multiply a number one से करते हैं फिर टू से करते हैं फिर थी से करते हैं तो जो आंसर प्राथ होगे 12345 ऐसे करते हुए तो वेही multiple कहलाते हैं और बंजा फोर टू जा एट फोर थी जा है ठीक है जी तो स्टुएंट यही मारे जो है multiple है क्योंकि हमने एक नंबर को नेचुनल नंबर से multiply किया तो जो अंसर आया हो ही multiple कहलाएगा इन अदर वर्ड दूसरे सब्दों में आप कह सकते हैं स्टुएंट यानि कि यह फोर का टेबिल है आप पॉर्गा टेबिल में जो भी करमवाइज नंबर आते चले जाता है वह नहीं आपको कलर करना है इस्टुएंट हम यह आपको कलर नहीं कर सकते इसलिए अम यह नहीं अंडर लाइन कर देंगे कलर की जो ठीक है जी तो देखिए इस परकार आम इन अंडर लाइन कर सकते हैं तो इस ट्रेंट यह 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 ही कतम नहीं होता दो को टेबिल टेन तक क्तम हो सकता है लेकिन यह वास्तों में जो टेबिल होता है तो आगे भी चल सकता है तो कि आप जानते हैं किसी भी मल्टिप्लाई कीजिए असे तो आपका वो टेविल हो जाएगा अगर हम 11 साध्य करना चाहें तो स्टुडेंट फिर क्या आएगा 11 जा आपका 10 के बाद या ऐसे लिए फिर 12 आएगा स्टुडेंट फिर 13 आएगा है ना तो स्टुडेंट इन यह भी कर लीजें 11 फोल्जा 44 तो स्टुडेंट यह आपका 44 यह टेविल को हमने आगे कर लिया और बढ़ा लिए अलेविन 12 फोल्जा 48 ओके स्टुडेंट आज है थार्टिन फोल्जा पढ़ रहे हैं फोर थार्टिन जा पढ़ लों 52 तो स्टुडेंट आप इस स्टुडेंट को कहीं तक भी ले जा सकता है ऐसे ही मुल्टिपलाई करका ठीक है पर इस स्टुडेंट में सारे नेचुरल नंबर होने चाहिए तो तो इस टुडेंट है आपका जो आप समंझ गये कि मुल्टिपल क्या होता है कोई बी टेबिल आप लिए वह ही मुल्टिपल होता है किसी भी नंबर का वन जा टू जा त्रींट फोर जा फाइव जा लिता इस सब 10 से आगे भी कर सकता है 11 12 13 14 15 की मल्टिप्लाइब भी कर सकता है और वो भी टेबिल आपका आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा तो यह कोशन आपको उमीद है कि आपको सुझ में आ गया होगा अब कोशन बटू इस्टेड़ी दा पैटर्ण ओफ दा नंबर्स इन इच दा फोलोईंग एंड फिल इंदा मिसिंग नंबर्स तो स्टुएंट देखिए यह कोशन दिया है एक ग्रेप टेपिल है इसे में जो ह करने है इसमें भी नंबर दिये गया है तो जो नीचे आपको फील करने है अब कैसे करने है वह सबज़ लीज़े देखिए इन्होंने यह लाइन दी इस्टुडेंट आइए दूसरी लाइन दी तो आपको यह देखना है का रिलेसंशिप क्या है हस्ट लाइन हर्ट रोवर क्या आज से हैं कि है यह लाइस से कैसे हमने पराप्त की जिस तनी की साहँने यह तmbol कहीं करें प्रकर यह करें पैर के हिह एक ही होना चाहिए कर यहां पर कुछ और पैटर है यहां कुछ और लगा दें यहां कुछ तो फिर आपका कोश्चन गलत हो जाए देखें इसमें पहले वाली रो है जो पहले वाला बोक्स चोड़ें ठीक है फॉर टूजा एट फाइव टूजा टैन और शिक्स टूजा ट्वैट देखें इन सब को पहली रोप पहले वोक्स को छोड़ा सब की मल्टिप्राइब टू से कर दी तो यह सब तीन नंबर आगए घ्रण इस परकार अब इस रोओ में पहला बोक्स चोड़ जाशी परकार अब सेगें रोओ में भी जो फर्स्ट बोक्स से छोड़ना होगा एट वाले अब इनकी मल 24 ठीक है जी अब इस्टुडेंट हम क्या करें अब फिर हमें जो अगली लाइन है अगली रो है इसका भी जो फ्रस्ट बोक्स से छोड़ना हुआ जो सिकेंड बोक्स की में टिप्राइट उसे कर देनी होगी अब 24 तूजा 48 अब क्यों चैनल आप ऐसे करके देख लिए तो इस्टुरंट यह कंप्लीट हो गया काथ को बदा चल गया होगा पहले हर रोग के पहले पहले बोक्स को चोड़का सभी लोग बोक्स का को अब टू से मल्टिप्लाइग करना है ठीक है जी फॉट जा एट पाइट जा टैन शिक्स तूजा ट्वैं अब एट को छोड़ दे होगी फाथ पोटी जू है ठीक है यह लुजह आपनी इंस्ट्तिंट अपना एक कोशन कोश्च घू अब नियन ważne टोंस दो च इस ट्व 본 प्लस लम प्लस करेंग अगेई फ सुटोंस हो ठीकाटट डव तक सփब लूस करेंगा संफ ज़ोगा कहने का मतलब है इस इस रो में हमने 222 प्लस किया पहले दिजिट में पलस करके नंबर है तो बिद्वनें इसमें हमने कि अब थार्टिंट टू फिफ्टीं पेटंटिंट टू को कि अटू फ़न्टीटव कि तो लेगत कर सकते तो सब प्लस हो रहा है ऐसे समय प्लस हो रहा है तो अमें यह पता चल लेकिन अवह इतना जानके भी कोश्न हम नहीं कर सकते क्यों कि हम यहां पर लिखे जिसमें तूटू पलस करके यहां जाए तो यह उसे देखे लिए तो यह शिक्स्टीन है कि मैं यह तो टर्तिन हम समय थरी माईनस कर गया तर्टीन कि इसे टेंट टेंट प्रोंट ऐसा को एक रिटीन में गर्में सब्सक्राइब तो इस तरह सबी लाइब से तरी माइनस है ऐसे तो इसी पैटन को में आगे बढ़ाना है तो क्या रह जागा सबीन रह जागा अब इसमें कितने प्लस करते हैं तो यह हो अमारी कलीव कंप्लीट हो जाएगे तू प्लस करते हैं है जाए इस रहाइं चाहında कि नाइन तो अंट अलेविट अलेविन कि हाटी थिन टो फिटीन आप फिटीन टो सेवनट अब यह यह रहा हमारी कंप्लीट हो एसां टू टू प्लस होगे आप इस तू और टू न से थी माइनस करें आप झाहन नहीं बचे गा आप 14 में से 3 मैनस करेंगे to अलइभी नहीं बचेगा 16 में से 3 मैनस करेंगे 358 बचेगा और 20 में में 3 मैंस करेंगे 17 बचेगा तो उस्टूएंट ऐसे 3 माइनस होदे वह समनिगे और ऐसे 2 2 प्लस हो तो इसका पैटन था इस मैफड के दोरा इन्होंने स्कॉस्चन को किया था तो हमने इसेuhan कर लिया याना यानिकि हमने सुल जा लिया समझ लिया इस पैटन को अभी इस पैटन को समझने बाद में स्टुट्ट हमने अपनी जो यह संक्याथ कि इसे फील इधर को 2 2 प्लस होंगे और इधर को 3 3 माइनस होंगे ठीक है जी तो एक कोस्ट नमबर 2 आपको एकम्प्लिट होगा आप कोस्ट नमबर 3 कोस्ट नमबर 3 दे किस्ट नेंड वां फिल इन दा मिसिंग ट्रॉंस इनोंने कहा जो संबन्द आउन संबन्द इस इस्टूरेंट जो हैं के ट्रॉंस उन्हें आको प्णक तो पींड करना है चार सरकी Kent लाइं वांड टू त्री ते समय के सरेंट इन्द में एक लाइन जो है यह बीच वाल को दो बराबर बागू है बाड रही है और यह सबी में करने हैं ना सबी सब्सक्राइब बात के समानता है कि एक मतलब करें टूद्धेंट करो है सब्सक्राइब कर दो नहीं कि तो स्टूडेंट इस सर क्यों को दो बրबावर वाओं मैं बाटने का मतलब है कि उपर वाले के लिए जो आप अलग रूल हो गई और जो नीचे और इसके लिए रीजान हो ऐडने के लिए है कि उस्ते है तो प्लम्हाय को यह माइनस करें यह इनस पूल करें टो ऑकि तो फोलो करें ही है कि अब आपको ऎ पॉल पैटल समझना हुआ तो स्टूरेंट पैटर्ण के लिए कोई नियम कानून नहीं होते हैं यानि के जो कोशन है एक्सामनर है जो कोशन बनाता है वह अपनी मर्ची से इसमें पैटर्ण डालता है है ना क्या डल्ले वह आपको डीकोड करना होता है लुग करना होता है अब देखे यह नंबर है पहले हम श्कुलेंट आदा लेते हैं उपर ला विए लीग क्या यह ठुट्री एक भर है अगर हम इसकी मैं टूं कि अच्ट किया जाएगा गो जाएगा अच्छ भोजाएगा अजिक्स में से माइनस मां कर दे तो फाईव आ गया मैं तो डिक है जी तो आप इस्टोएंट अब यह क्या है शिक्स है अब सिक्स की मेंटिपलाई हमने टू में कर दी तो इस्टोएंट ट्वैल आ सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दिया तो 11 अब यह नाइन है नाइन की मुल्टिप्राइब टूल में कर दी तो स्टुडेंट एक टीन आ गया कर गया तो 17 आ गया तो यह हमने आद देखे उपर वाला लिए तो इस पैटर्न का यूज हो रहा है समय आप देख रहे हैं जो इनके आगले वाले नीचे वह नंबर किस पर कार रहे भाए ठीटिप्राइब टूल सिक्सों से माइनस वन करते हैं देखो यह इसको फाइब आ गय तो जो ऊपर वाली डिटिट है उन्हें ऐसे करके निचरे वाले अंसर आते हैं तो यहां पर है तो इसका ही परियोग करेंगे इसी नंबर का और इसे एट की मल्टिप्लाइब टू में कर लेंगे तो क्या हो जाएगा जी सिक्स्टीन और सिक्स्टीन में समान माइनस कर इस पर हुआ जाएगा तो यहां स्टूर्ण्ट क्या आएगा है इस तो इसमें मल्टिप्लाइब हुआ उसके बाद प्लास हुआ माइनस तो आप नीचे वाला जो सरकी लेर उसमें बंप्लास होगा है कि क्या होगा इसका पोजिट हो जाता है उल्टा हो जाता है जैसे नाहीं नाइन में हम फ्लेश कर देंगे तो तो इस्टोएंट तू से मल्टिप्लाई हुई थी तो आप उपजिट होगे डिवाइड नहीं तो फाइव जा टैंग तो यहां पर फाइव आ जाए आप समझ रहे हैं न तो सभी ऐसे हुए है देख लीजिए अगर आम इसमें से वन इसमें वन प्लस कर दें तो हो जाएगा ट्वेल को हम तू से डिवाइड कर दें तो स्टूरेंट शिक्स आ जाएगा है ना अब देखें इस जैसे यह है अब प्लस वन कर दिया तो शिक्स्टीन को आपने तो यह पहना यहां पर तो यह परकार यह यूज हो रही है तो जो आदा सर्कील लिए उसके लिए अलग और जो है उसके लिए अलग उपरवाले के लिए क्या है जी नंबर मॉल्टिप्लाइट और प्लस माइनस वन ठीक है जी यह तो इसके लिए है फोर्मूला अब नीचे वाले वोक्स के लिए क्या है जी नंबर जो भी दिया नंबर रहा है प्लस वन और डिवाइड वाइट तो यह नीचे के लिए है ठीक है जी यह पैटर्न ऊपर वाले के लिए है और यह नीचे के लिए है कि सोज़ेंट अब नेक्स्ट देगी जिए इसमें भी स्टुलेंट ऐसा ही होगा देखिए अब यह फोर है एक होर मॉल्टिप्लाइट टू एट आगा है स्टुड़न्ट और प्लस वान तो नाइन हो गया देखिए यहां पर नाइन है ना पहले हम इसका ही पैटर्न देख रहे हैं अब टू शिक्स मॉल्टिप्लाइट टू ट्वेल हो गया प्लस वन थाटीन हो गया टीक है जी अब टू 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 जा फोर और वन फाइव तो यह पैटर्न देखिए टो जो पहला वाला अधा सरकील है उपर का तो उसका पैटर्न क्या और जागा कि नंबर मॉल्टिप्लाइट टू पलस वाल है जो नीचे वह नीचे वाला पैटर्न तो इसमें माइनस ता इसमें प्रश्यूँगा तो आमें नीचे क्या डीचित हैंहारी यह वाले है और यह तो नमबर मैं टीप्लाइटू पलस वान तो कितना हो जागा जी ट्वन्ट्य प्लस वान इस बल्टीटू तो चुट्वान यहा पे तो यहां पर 21 आगा आप समझ गयोंगे तो स्टुडेंट इसमें अब यह वाला रह गया है नो यह उप्वाएं तो स्टुडेंट इसके लिए अलग नियम लगेगा 17 माइनस नमबर माइनस वन और डिवाइड बाई 2 तो नमबर कितना है हमारे पास 17 पलस वन तो 18 हो जायागा स्टुडेंट एक्वाल टू माइनस था स्टुडेंट यह माइनस कची नहीं ना तो यहां 16 आ गए और डिवाइड बाई टू इसकोल टू एट तो यहां एट आ जाएगा आप किसी भी नमबर को स्टुडेंट नीचे वाले को करके देख लिए ओपर ऐसे जाए ठीक है देखिए आपको हम यह ठाटिन वाला नाइन वाला करके दिखा रहे दिखेंगे नाइन मेंस कर गया तो इसके उपर के लिए यह वाला लगेगा और नीचे के लिए यह वाला लगेगा ठीक है तो आपको यह सुझ में आगए होएं तो आप नेफ्ट देखिए तो स्टुडेंट देखिए अब उपर के लिए यहां कितना लिख रहा है स्टुडेंट लिख रहा तो पहले बहुत है जो इन्हों ने करके ताकि हम अपने जो इनका पैटरन है सब्सक्राइब कर से और के स्टुडेंट यह सेवंटीन है स्वेंटीन का अगे कि आया ट्वंटिवान है तो इस्टूडे हम दिख रहा है अगर 8 में 4 प्लस कर दें तो 12 नीचे 12 आगा स्टुडेंट हम यहां 5 में 4 प्लस कर दें तो नाइन आजा तो इसका पैटरन का पता चलगा कि बही ऊपर वाले जो सरकील है आदा उसमें इन्होंने 4 4 प्लस किया है तो इसी परकार स्टूडेंट 12 में 4 प्लस क कर देंगे तो स्टूडेंट 16 आजाएगा यहां नंबर आगा हमारा 16 है ना तो इस्टूडेंट पर वाले गोले के लिए क्या हुआ नंबर प्लस फोड अब नीचे वाले के क्या हो जागा स्टूडेंट माइनस हो जाएगा है ना तो इस्टूडेंट कौन सा रह गया आपका देखिए यह ट्वैल में से पौर मैनस कर दिया इट आगा ना इन में से पौर मैनस कर दिया पाइवागा अगा तो यहां पर क्या आजाएगा तो नीचे वालेगा पैटन क्या आजाएगा नंबर माइनस फोर जो भी नंबर दिये गया है उनमें से आप फोर को माइनस कर देंगे थी के और बेलिदा तो यह 3 नु थेडियों कि फैंटस देख लिजे उसके इससके लिए भी भाए इसके लिए यह आप ओजिट होता है जो उपर वाले के लिए होता है और उसका पौजिट नीचे वाले के लिए हरता है जेखेए यहां क्या लिख रहा यहां से नीचे बीचार देखते हैं यह की मौल्टीप्लाइब 3 में कर दी यह एंगे कर दिया तो 3 मुल्टीप्लाइब 3 is equal to 9 के रिए टीड श्टॉडेंट से मिल्टी इस पूर्टीन आगे अपना को टिनाइं की करते हैं अब अलेविन का विचार कर दिया स्कॉर्ड का मतलब तो मंहां ड़े तो नुटीवण आ गया लोगों मिल्टीप्लाइक डियो उसी नमबर नमब की साथ नमबर में मुल्टिप्लाइब कर दें तो हमारा अंसर आ जाएगा उपर है तो अब यह नाइन है तो नाइन मुल्टिप्लाइब स्मझ गया अब ये जो डबल है आपको सिंगल कर ले ना तो नीचे वारा जो बोक्स याज है तो स्ट्रेंट के उनके क्या कर लेगे अंदर सब्सक्राइब कर लेगे स्टुनेंट इना तो यह जोड़ा होगा इन जोड़े मैं से एक लेते हैं तो यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए ठीक है अभी आपकी सब्सक्राइब नहीं आ रहा हुआ तो इस्टुनेंट आप देख सकता है यह आप ऐसे अगर इसकावरब मून नहीं कर पाता आप देख सकता है है किसकी मॉल्टिपलाइब किस डीजिट में करें गे 25 आ जाए आप ऐसा भी सोच सकते हैं यह ना ऐसे देख सकते हैं पर ठीक मॉल्टिपलाइब करें और में करी 16 ना इसलिए इसलिए स्टुनेंट यहां पर 5 आ गया ठीक है अब कोशन नमबर फूर इस्टेडी दा पैटन सो बाई दा संग ओफोर इस्टूरेंट यह एक पैटन दिया गया है यहां से लेंगे यहां तक आपको इसे स्टेडी करना है इस पूरे पैटन को आपको स्टेडी करना है पढ़ना है समझना है कि इनोंने इसके आंसर कैसे आई ठीक है जी और इसे स्टेडी करने के पार दिए बाद में जो यह डिचित दे रखी है स्टूरेंट वाटिज दा पैटन क्या पैटन यूज यूज यहां फाइंड दा पैटन करके उसी पैटन के उसार यूजिंग दा पैटन पैटन को यूज़ करके आपको इसका अंसर ना है ठीक है जी तो इसका पैटन क्या यूज़ हुआ फर्स्ट नमबर फर्स्ट नमबर फोर्थ नमबर ठीक हाजी पलस थर्ड नमबर कि एक है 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 इसके अनुसार नहीं सारे कोशन सोल की है ठीक है यूज़ देखें वन टू थ्री फोर्थ फर्स्ट नमबर सेकंड नमबर फोर्थ नमबर यह लिग दिया इसे तो चुछर्ट इन्होंने क्या आकरा पहले कि आ प्रस्ट नमबर को प्लस किया फोर्थ नमबर नमबर फोर्थ नंबर यह एक स्टुडेंट फाइव आ जाए कि अगया तक लोन जी फार ट्रश्ट एक पेटर्ण ओर दिमाग माताना जैसे देख़ेंवाद है यहां इसमें पोर पोर एड होते जा रहे हैं तो इसमें बहुत और डिफिकल्ट पड़ेगा वैसे हो तो इससे भी जाता है बिल्कुर सही होगा इस्टुएंट लेकिन अम इसी वाले पैटन को इसी सेट सगुण वाला था क्या था ता जया था फ़र्स प्लस फोमजयर मोजयर मोजयर अब यह वाली जो गजयर है हमें यूज करना है तो देखें फर्स्ट नंबर क्या है मारा 74 और फॉर्थ नंबर क्या है स्टुडेंट हमारा 77 तो इन दोनों को मैं आड़ कर देगी कि इतना हो गया जी एट अब फोर्ट अगलत हो गया स्टूर्ण 77 था हुआ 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 है सब्सक्राइब फोर्ट नंबर था यह फोर्ट नंबर था यह फोर्ट इन दोनों को एड़ कर लिया ठीक है जी अब हम क्या करें है सेट नंबर को और थर्ड नंबर को को एड़ करेंगे सेकिंड नंबर यह है मारा और यह मारा थर्ड नंबर है जी तो सेवेंटी फाइब और सेवेंटी सिक्स को एड़ करेंगे है अले इन फोर्ट इन फोर्ट इन फिफ्टी है तो स्ट्वेंट यह आंगे दोनों को एड़ कर लिया आब हम इन दोनों को एड़ कर लेंगे तो स्ट्वेंट चांसर आगे हमारा थ्रियंड यह तो आप इस ऐसे लिख सकते हैं स्ट्वेंट 74 प्लस 75 प्लस 76 प्लस 77 एक्वाल टू 304 ठीक है जी आपने कैसे क्या इन दोनों का एड़ किया और इन दोनों का एड़ किया और फिर जो अंसर आगा इन एड़ तो स्ट्वेंट इसी प्रकार जितने भी कौन सेप्टिव नंबर होते हैं आपके यहनके एक दो तीन चार पाच या दस ग्यारा बारा तेरा चोदा है ना या भी कोई भी 1921 1922 1923 1924 लगता रहने वाले नंबर तो सबको आप ऐसे जोड़ सकते हैं और उनका इंसर ऐसे ला सकते हैं यह तो था पैटर्ण अगर स्टुएंट आप इन्हें ऐसे भी आड़ करेंगे 2 और 1 3 3 6 और 4 10 अगर 5 और 5 10 और 440 अगर आप ऐसे भी उपर निचे रखके कर देता है एड़ कर देता है अंसर तो फिर भी स्टुएंट सही आएगा ठीक है लेकिन इन्होंने पैटर्ण दिया हुआ था तो हमें इस पैटर्ण के इसाफ से इन्हें सोल करना था ठीक है जबना तो इस पैटर्ण को देखकर इन्हें सोल करना इस क्या दार नहीं स्टुएंट यह सिंपल तरीके से भी एड़ हो जाते है कोस्ट नुमर 5 इस टेड़ दा पैटर्ण इन दा मल्टिपलेके संगी जी गिव बिलोग टेटर्ण यह कह रहा जो एपैटर्ण दिया गया है यह वाला यह जो पैटर्ण दिया गया है साफ इसाफ यूड कीजिए से कैसे किया तिक हैजी और इसी कह आदार पर जैसा इन्हो प्रोडेक्ट अकोर्डिंग टूदा पैटन तो इसी पैटन के आधार पर इस्टुडेंट आपको यह कोश्चिन कर शूल करने हैं ठीक है जी तो सबसे पहला भी से समझें देखें समय सुरूर में फाइव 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 प्लेस प्लेस है और यह हमारी टैन प्लेस है ठीक ह करते हैं कि वन्स मुल्टिप्लाइब वन्स पर जाया जी सबका फाइप फाइव है तो इस्टुएं ट्वन्टिफाइव आ गया आप देख रहे हैं समय ट्वन्टिफाइव ट्वन्टिफाइव है ठीक है जी अब हम इन दौनों को एड़ करेंगी वन्वन टू कॉंसर आगा है स्टुएंट अब जो टैन प्लेस है टैन प्लस टैन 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 प्लेस को एड़ कर देना ठीक है जी अब देखिए फाइव फाइव ट्वन्टिफाइव और टू और प्लस टू कितने होगे स्टुएंट फोर होगे और जो उपर वाली डिजिट है वो इसमें एड़ करते हैं और टू सिक्स तो स्टुएंट आंसर आ गया फिर ऐसे करेंगे नहीं फाइव फाइव जा ट्वन्टिफाइव जो पैटन है जो एक में यूज गया वही सम्में यूज होगा ठीक है फाइव फाइव ट इसके उपर कुछ नहीं था इसलिए अब हुआ जीरो तागर जीरो को एड़ करेंगे तू ही रहेगा है ना है तो तो शिक्स और शिक्स कि अडमार हुआ है कि अब फाइव की में थानलिफाइव आगया सटेन्टिए अब प्रमें और एड ते ऊगए code एक में ट्वेली कर सक्बाइव तो स्टूरेंट इस तरह हमेंने जो ये पैटरन था इसे स्टेडी कर लिया और इसे हमें समझ लिया कि कैसे हुआ वन्स की मल्टिप्लाइब वन्समा हुई टैन को टैन में प्लस करने के बाद इस्टूरेंट जो अपरवारी डिजित है वो इसमें अट उत्ती वी चली जाएगी ठीक है तो इस परकार हमारा एक कोश्चन हो जाएगा इसी जिसे यह वे स्टूरेंट इस परकार आपको नेक्स यान अब आप आयाल केक है डैरन गल्स्तूरेंट्वर हवस्टूरेंट और ट्वंटी चौ्टप्लाइब ट्यश्टूरेंट उत्यूद्य ट्वेश्टूरेंट आंसल क्योंutन तो हम्त बैस चीओ 75 अचयों šv times आद सदिक्ष्टूरेंट है कर दिया तो कितना अगया स्टूरेंट कि अलेविन तो ठाटी उपर था हमारे पास है ना अलेविन यह हो गया तो वन फो तो यह हो गया इस्टूरेंट ठीक है जी तो इसा अंसर को यहां लेक्टा कि अग्या और इस्टूरेंट मंस की मल्टिप्लाइ करी 25 आगया है अब 7 में प्लस कर दिया 14 हो गया अब पर क्या मारा फोर्टी वान एस्टूरेंट फोर्टी वान मैं आपने 14 को प्लस कर दिया हौई है कि आजी कि फाइव कि इसे दुबारा देख लेते हैं एक बार देखें हमने वंस की मुटिप्लाइब वंस की साथ करी ठीक है यह कि फाइव की फाइव की साथ मुटिप्लाइब करें तो स्ट्रेंट क्या हो गया 25 हो गया ठीक है जी अब 5 को और 6 को प्लस करा 5 और 6 11 हो गया हना स्ट्रेंट 11 हो गया है 11 का 1 और केरी 1 हो जाएगा केरी 1 हो जाएगा और 11 और 12 हो जाएगा कि ट्वेल अब धार्टी में आप ट्वेल प्लस कर देगा हो टी टू आज जाएगा कि अब इस्ट्रेंट यहां पर यह डिजिट मीस होगी है यह डिजिट मीस होगी है जिट गिलत थी और यहां पर सिक्स था है कि अब देख लिए जब इनको सही होगा है कि अब कि मल्टिप्लाई फाइव में करी इस्ट्रेंट ट्वेंटिफाइव आगे शिक्सू एड़ कर दिया ट्वैल हो गए कि अब दुबारा देखिए नेक्स्ट वाले को फाइव में करीब फॉंटिफाइव आ गया शेंट को सेंट में एड़ करना फॉर्टिन होगा और यहां फॉर्टिटू है फॉर्टिटू में फॉर्टिन आप प्रेस कर देंगे शिक्स और फाइव तो यह आजाएगा फॉर्टिटू इस परकार आपका यह कोशन एक ही पैटन से सारे हो रहे हैं और कई भी कोई प्रोब्लम नहीं आ रही है तो दुबारा समझ लीजिए वंस की मल्टिप्लाइब वंस में टैन को टैन में प्लस करना और किस्ट यहां जाएगा ठीक है को स्टेटी दा पैटन इन दा फ्लोइंग प्रोडेक्ट तो स्टुडेंट आपको इस पैटन को समझना है और फिर इन्हें उबजार करके जो यह आंसर दिये गया है इनके अजसर लिखने है इस पैटन को डिटेक्ट करो फाइंड दा फ्लोइंग प्रोडेक्ट अकॉर्डिंग टुडप पैटन और जो इनका अंसर लाना आपको इसी पैटन के अधार पर लाना है पोकुष ट्रवंड तो देखिये हम क्या करें डदे अलेविन मलीफलाई लेवीन को व्aisलटओं को आप क्या करेंगे इसमें वनस खी म sehe 1 कि साथ करनेघ्यक ए one इस मोलीफ्वाई वरह है ठीक है जी, फिर आप 10, 10 place को 10 place में add करेंगें, ठीक है जी, फिर आप 10 place की multiply 10 place में करेंगें, किस्ट्रेंट इनका अंसर आगें, देखिए, यह 1s है, यह 10s है, यह 1s है, यह 10s है, ठीक है जी, 1 की multiply 1 में करेंगे, किस्ट्रेंट का अंसर आगया, अब 10 place को 10 में plus करा, 10 place को क्या है, 11 है, तो किस्ट्रेंट, आप फिर 10 place की multiply 10 place में गरें, तो किस्ट्रेंट क्या आगया, 1, तॉंसर आगया, यह आपका, 1, 2, 1, ठीक है, स्ट्रेंट, समझमार आपको, next समझ लिजे, 1s place पचा है, 1s place पर 11 है, स्ट्रेंट, तो 1 यह आगया, 10 place पर क्या है, 2, 2, 4 आगया, अब 10 place पर क्या है, 2, 2, 2 multiply 2, तो इस्ट्रेंट क्या आगया, 4, 4, 4, 1, आगया है, आगया, और नेक्स्ट भी देख लिजिए, जब तक समझ में आए, पैट्रेंट को समझ लिजे, क्या है, 1 पर, 1, 1 ही है, एस्ट्रेंट, 1s place पर, 1 आगया, 10 place पर 3, 3 है, 6 आगया, और 3 multiply 3 is equal to 9, तो आगया, 9, 6, 1, समझ रहे हो ना आगया, तो 1 यह आगया, 8 आगया, और 16 आगया, आगया आगया, तो इस पैटर्न का यूज करना आए, स्टुनेंट यह पैटर्न यूज हो रहा है, सब के लिए, सब क्या अंसर आगया इस पैटर्न से, तो स्टुनेंट इसी परकार आपका जो यह पैटर्न था यह डी कोड हो चुका है, अब आप यह जो कोशन दिये गया है, इसी पैटर्न के आदार पर सोल करेंगे, ठीक है जी, आप देखिए बंस प्लेस पर क्या है, वन वन है, तो वन आगया अब इस्टुन 10 प्लेस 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 है, 5 5 5 plus 5 equal to 10 10 की 0 के री 1 अब next place पचा है 5 5 5 multiply 5 is equal to 25 plus 1 is equal to 26 तो रस्ट के आगा 26 0 1 यह answer हो 26 0 1 ठीक है जी आव नाश्ट देश्ट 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 1 1 6 6 तो रस्ट रस्ट रहा नागा रहा लोगा के री 1 रहा 6 6 36 plus 1 is equal to 37 2 1 एक रिख्ट देख्ट लीजिए पहले का तो वन वन नी रहे गा रहे गा और प्लेस वान तो कितना हो गया 60 प्लेस्ट इसी पैटन का अधार पर इसी से अगने सरे कोसिन के और इसी पैटन का अधार पर देंदी हुए तीनों कोसिन हमने करें करें तो उमीद है इस्टुएंट आपको यह जो कोसिन है आपको सुझमाए होंगे और फिर भी अगर आपको लगता है किसी कोसिन में कोई प्रोब्लम है तो इस्टुएंट आप उसके लिए कोल मैसेज कर सकते हैं ठीक है जी और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और इस्टुएंट यह वीडियो आपको कैसा लगता है उसके बारे में कमेंट में जुरूर बताएं अगर आपको अच्छा लगता है तो नाइस या गूर लिख सकते हैं अगर आपको कोई कमी नजर आ रही तो उसे इस्टुए और आपको का